जय हिंद फ्रेंड्स। तो आज की इस वीडियो में प्री बोर्ड एग्जामिनेशन 2024 के लिए हम बायोलॉजी का क्वेश्चन पेपर क्लास ट्वेल्थ का लेकर आए हैं। इसमें हम आपके बायोलॉजी के 70 नंबर का पूरा प्री बोर्ड का क्वेश्चन पेपर देखने वाले हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। तो आज की इस वीडियो में biology class twelve pre board exam 2024 के लिए मॉडल पेपर सॉल्व करने वाले हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए जाएंगे, इसके बाद आपके वन वर्ड क्वेश्चंस होंगे, यानी कुछ डिफिनीशंस आपको लिखनी होंगी। इसके बाद लॉन्ग आंसर, शॉर्ट आंसर, ये सभी क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चंस को हम देखेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके हैं, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखेंगे। तो सबसे पहला यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है आपका, द्विनिषेचन क्रिया होती है शैवाल में, आवृत बीजी पौधों में, अनावृत बीजी पौधों में, कवक में। तो द्विनिषेचन क्रिया होती है किसमें होती है? आवृत बीजी पौधों में होती है। किसमें होती है? आवृत बीजी पौधों में होती है। इसके बाद नेक्स्ट है, अंडाणु के निषेचन को रोकने का उपयुक्त तरीका है। तो अंडाणु के निषेचन को रोकने का उपयुक्त तरीका है वंध्याकरण, हार्मोनल गर्भ निरोधन, अवरोधक युक्ति, उपर्युक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। फोर्थ आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? बेंजामिन स्मिथ, फ्लेमिंग ने, ऑर्बर ने। तो पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज फ्लेमिंग ने की थी। किसने की थी? फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपीसोम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो एपीसोम किससे संबंधित है? गुणसूत्र, आरएनए, प्लाज्मिड, गोल्जी काय। तो एपीसोम किससे संबंधित है? प्लाज्मिड से संबंधित। किससे संबंधित है? प्लाज्मिड से संबंधित है। तो यहाँ पर आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? थर्ड आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरे का का प्रश्न है, निम्न निमीलिता को परिभाषित कीजिए। क्या है? निमीलिता को परिभाषित कीजिए। क्या है? निमीलिता को परिभाषित कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट है, सहायक जनन प्रौद्योगिकी का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? क्या है? एक एक नंबर में क्वेश्चन है आपको यहाँ पर, सहायक जनन प्रौद्योगिकी का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिसिस का वर्णन कीजिए। क्या है? एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिसिस का वर्णन कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट है, लाइसोजेनिक चक्र पर टिप्पणी लिखिए। क्या है? लाइसोजेनिक चक्र पर टिप्पणी लिखिए। यहाँ पर आपको टिप्पणी लिखनी है। इसके बाद नेक्स्ट है, सिरका उत्पादन में किन जीवाणुओं का उपयोग होता है? तो ये आपके एक एक नंबर के क्वेश्चन कितने हैं? पांच आपके एक नंबर के क्वेश्चंस होते हैं और वो एक न, पांच नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं। इसके बाद आते हैं थर्ड क्वेश्चन पर, प्रथम स्तन कोलोस्ट्रम किसे कहते हैं? क्या है? प्रथम स्तन कोलोस्ट्रम किसे कहते हैं? इसके बाद नेक्स्ट है, क्लोनिंग से क्या तात्पर्य है? क्या प्रश्न है? प्रश्न है नेक्स्ट, क्लोनिंग से क्या तात्पर्य है? इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा है जैव अधिकार क्या है? क्या है? जैव एकाधिकार क्या है? इसके बाद नेक्स्ट है, यूरीथर्मिक प्रजातियां क्या हैं? क्या हैं? यूरीथर्मिक प्रजातियां किन्हें कहते हैं, उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद इंगिया प्रश्न है, भारत में विशाल पारिस्थितिक विभिन्नताओं का क्या कारण है? तो इसका क्या कारण है? मौसम की जलवायु, यानी कि भारत में मौसम की विभिन्नताएं होना, ये सभी कारण हैं जिसमें भारत में विशाल पारिस्थितिक विभिन्नताएं पाई जाती हैं। इसके बाद हमारा फोर्थ का, का प्रश्न है, निषेचन तथा द्विनिषेचन में अंतर लिखिए। क्या है? निषेचन तथा द्विनिषेचन में अंतर लिखिए। इसके बाद खा प्रश्न है, प्रोटीन संश्लेषण में आरएनए का क्या योगदान है? क्या प्रश्न है? खा प्रश्न है, प्रोटीन संश्लेषण में आरएनए का क्या योगदान है? नेक्स्ट है गा प्रश्न है, आनुवांशिक कोड पर टिप्पणी लिखिए। क्या है? आनुवंशिक कोड पर टिप्पणी लिखिए। इसके बाद घा प्रश्न है, अल्कोहल के कुप्रभाव रोकथाम तथा उपचार का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। क्या है? अल्कोहल के कुप्रभाव रोकथाम तथा उपचार का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर आपके चार हैं प्रश्न, चारों आपके तीन तीन नंबर के प्रश्न। इस प्रकार आपके कितने नंबर के हो जाते हैं? बारह नंबर के ये प्रश्न हो जाते हैं। इसके बाद पांचवा प्रश्न आ जाता है। पांचवें प्रश्न भी आपके कितने कितने नंबर के हैं? तीन तीन नंबर के आपके प्रश्न हैं। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है? टीकाकरण का क्या उपयोग है, उदाहरण दीजिए। यहाँ पर उपयोग है, यहाँ पर उपभोग लिखा है, उपयोग कर लेंगे। इसके बाद सूक्ष्म जीवों का औषधीय उपयोग का वर्णन कीजिए, यानी कि सूक्ष्म जीवों का औषधि में किस प्रकार उपयोग होता है, ये आपको यहाँ पर वर्णन करना है। इसके बाद है मानव हित में सूक्ष्म जीवों का महत्व समझाइए, कि मानव के हित में सूक्ष्म जीव किस प्रकार महत्वपूर्ण है, ये आपको यहाँ पर बताना है। और इस टाइप का क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जाता है, तो ये क्वेश्चन आप जरूर याद रखेंगे। इसके बाद है क्या सुकेंद्रिका सुकेंद्र की कोशिकाओं में प्रतिबंधन यानी कि एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं, एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं, अपने उत्तरों की पुष्टि कीजिए। क्या है? क्या सुकेंद्र की कोशिकाओं में प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज मिलते हैं, अपने उत्तरों की यहाँ पर आपको पुष्टि करनी है। क्या करनी है? पुष्टि करनी है। इसके बाद छठवें का का प्रश्न है, प्रतिजैविकों की क्रिया विधि बताइए। क्या है? प्रतिजैविकों की क्रिया विधि बताइए। इसके बाद नेक्स्ट है, सहोपकारिता अथवा परस्परति पर टिप्पणी लिखिए। क्या है?
सहोपकारिता अथवा परस्परति पर टिप्पणी लिखिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप समुदाय के लक्षण लिखिए, यानी पादप समुदाय क्या होता है उसके बारे में आपको लिखना है और उसके क्या लक्षण है वो आपको यहाँ पर लिखना रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट है, जातियों की चार प्रमुख संकटग्रस्त श्रेणियों कौन कौन सी है, संक्षिप्त वर्णन कीजिए। क्या है? जातियों की चार प्रमुख संकटग्रस्त श्रेणियां कौन कौन सी हैं, संक्षिप्त यहाँ पर आपको वर्णन करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सेवन, युग्मनज से प्रारंभ करते हुए किसी द्विबीजपत्री में भ्रूण के विकास की विभिन्न प्रावस्थाओं का केवल चित्रों द्वारा प्रदर्शित कीजिए। यानी कि युग्मनज से प्रारंभ करते हुए द्विबीजपत्री में भ्रूण के विकास की विभिन्न प्रावस्थाओं का केवल चित्रों द्वारा आपको यहाँ पर प्रदर्शित करना है। तो देखिए आप लोग फिर से कहेंगे, अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, अगर आपने बायो ली है तो आपको डायग्राम अच्छे से बनाने आने चाहिए। क्या होना चाहिए? फिगर आपको अच्छे से बनाने आने चाहिए। क्या होना चाहिए? फिगर आपको अच्छे से बनाने आने चाहिए। इसके बाद अथवा में आपको दूसरा दिया गया है, अगर आपको वो नहीं आता है तो आप दूसरा कर सकते हैं। अनुवादन या अनुरूपण या ट्रांसलेशन प्रक्रिया का वर्णन करना है। तो दोनों में से आपको कोई एक प्रश्न करना है, आपको करने पर पाँच नंबर मिलेंगे। कितने नंबर मिलेंगे? पाँच नंबर मिलेंगे। इसके बाद नेक्स्ट है, प्रतिरक्षा तंत्र से आप क्या समझते हैं, इसकी खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम बताइए, चेचक रोग के लक्षण, संक्रमण तथा रोकथाम के उपाय लिखिए। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन है, अथवा में आपको दूसरा दिया गया है, जीनी अभियांत्रिकी क्या होती है, इसके पुनঃसंयोजी डीएनए प्रौद्योगिकी क्यों कहते हैं, मानव हित में इसकी उपयोगिता का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पर ये दोनों में से अथवा में आपको दिए गए हैं दो, आपको उनमें से कोई एक प्रश्न करना है और इसको करने पर आपको मिलेंगे कितने नंबर मिलेंगे, आपको पाँच नंबर मिलेंगे। इसके बाद नौवां प्रश्न है जो हमारा लास्ट प्रश्न है, क्या प्रश्न में कह रहे हैं, प्राकृतिक में विभिन्न पौधों जंतुओं के मध्य मिलने वाली पारस्परिक संबंधों का विस्तृत वर्णन कीजिए, अथवा जैव विविधता क्या है, इसे हम कैसे संरक्षित कर सकते हैं, जैव विविधता की क्षति के कारण दीजिए। तो अथवा में आपको यहाँ पर दो दिए गए हैं, आपको कोई एक करना है, यहाँ पर आपको पाँच नंबर मिलेंगे। अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो वो भी हम आपको बता देते हैं कि आप लोग इसकी पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो PDF डाउनलोड करनी है आपको आना है गूगल क्रोम पर, यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है, आपको सर्च करना है हिंदुस्तान, क्या सर्च करेंगे, Hindustan Knowledge आपको सर्च करना है। जैसे आप Hindustan Knowledge सर्च करेंगे तो आपका पेज कुछ इस प्रकार यहाँ पर ओपन होकर आ जाएगा। तो आपको सिंपली सा करना क्या है, इसके होम पेज पर आप लोग क्लिक करेंगे, इस प्रकार यहाँ पर आ जाएगा आपका। यहाँ से आप लोग फिजिक्स का सैम्पल पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मॉडल पेपर के सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको क्लास ट्वेल्थ दिख जाएगा, तो क्लास ट्वेल्थ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आपका पेज कुछ इस प्रकार यहाँ पर आ जाएगा। क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप लोग क्या करें, मॉडल सोल्यूशन क्लास ट्वेल्थ पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार यहाँ पर आ जाएंगे, आपको इस प्रकार यहाँ पर दिख जाएगा। या फिर नीचे आपको यहाँ पर देखिए क्लास ट्वेल्थ दिखता है, तो इस पर आप लोग क्लिक करके यहाँ से हैं क्लास ट्वेल्थ पे आ सकते हैं। यहाँ पर देखिए, इसके बाद आप ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर UP board twelfth question paper PDF download, तो किसी पर भी आप क्लिक करके रीड मोर के बटन पर जाएंगे क्लिक करके, तो इस प्रकार ये पेज आपका ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखिए मिल जाएगा डाउनलोड की लिंक, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। केमिस्ट्री हाफ ईयरली की दिख जाएंगी, यहाँ पर आपको फिजिक्स हाफ ईयरली की video previous year model paper मिल जाएंगी। इसके बाद यहाँ पर आपको किसी पर भी क्लिक करके आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जिसकी भी आपको डाउनलोड करनी हो, pre board, half yearly, annual exam, किसी की भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।